हेलो फ्रेंड्स आज हम पढ़ने वाले हैं गिट के प्रैक्टिकल। प्रीवियस लेक्चर्स में हमने सारा थ्योरेटिकल कंसेप्ट देख लिया है कि वो कैसे काम करने वाला है। अब हम इस पे इसकी बात करते हैं कि एक्चुअल में इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा। तो मैंने गिट बैश ओपन किया है, जिसका इंस्टॉलेशन हमने प्रीवियस लेक्चर्स में देख लिया है। ऐसा गिट बैश जो कि एक टर्मिनल की तरह होता है हमारे लिए, उसका हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। ठीक है? अब हम ये देखते हैं कि एक रिपोजिटरी को क्रिएट कर, करने के लिए हमारे पास कौन कौन सी कमांड्स है। ये एक टर्मिनल है तो यहाँ पे कमांड काम करने वाली है, ठीक है? और ये आपके लोकल सिस्टम पे ही करने वाले हैं हम लोग सब, ठीक? तो हमारे पास इनिट कमांड है और क्लोनिंग कमांड है, ठीक? अब किसका यूज़ करें और किसका नहीं करें, सबसे बड़ा क्वेश्चन तो ये आता है हमारे पास। हम या तो गिट इनिट लिखेंगे या फिर हम गिट क्लोन लिखेंगे। तो दोनों में से हम किसका यूज़ करें, सबसे पहले बड़ा क्वेश्चन तो ये है हमारे पास, ठीक है? तो अगर हम क्लोनिंग करते हैं तो सर्वर से सारा कोड हमारे लोकल सिस्टम पे आता है और अगर हम एक फोल्डर को इनिशियलाइज करते हैं तो इसका मीनिंग है कि हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करना चाहते हैं तो हम इनिट का यूज़ करेंगे, ठीक है? तो मैंने यहाँ पे एक फोल्डर पहले से ही ऑलरेडी डेस्कटॉप पे क्रिएट कर लिया है तो पहले हम उस फोल्डर तक पहुँच जाते हैं। C D desktop command prompt पे काम कर रहे हैं तो कमांड से ही काम करना है, ठीक है? फिर आ, फोल्डर का नाम मैंने गिट रखा है तो उस फोल्डर में भी चले जाते हैं, ठीक है? यहाँ यहाँ तक का पाथ तो हो गया। अब हमको क्लोनिंग तो नहीं करना है, क्यों? क्योंकि अभी तो हमारा फ्रेश सिस्टम स्टार्ट हुआ है, हमारे पास कोई भी डेटा सर्वर पे नहीं है और वो सर्वर कहाँ होगा, कैसे होगा, वो भी हमको नहीं पता है अभी तो, ठीक है? तो हम इसलिए किसका यूज़ करेंगे, इनिट का, जो कि किस लिए होती है, इनिशियलाइज के लिए होती है। तो ये मैंने इनिट रन कर दी। तो देखिए आपके पास एक मैसेज डिस्प्ले हुआ है। ये मैसेज क्या बता रहा है, initialize empty git repository in C user del desktop git folder dot git. देखो यहाँ तक का तो हमने पूरा पाथ दिया है, ये डॉट गिट कहाँ से आ गया, ये भी हमारे लिए एक क्वेश्चन है, ठीक है। तो अब ये डॉट गिट जब इसके अंदर है तो एक काम करते हैं कि एल एस रन कर लेते हैं, किसमें, गिट फोल्डर में, तो डॉट गिट आ जाना चाहिए। मैंने एल एस किया तो मेरे पास कोई भी फाइल्स और फोल्डर की लिस्ट आई ही नहीं। फोल्डर तो मैंने ब्लैंक ही क्रिएट किया था, बट जब मैंने उस फोल्डर को इनिशियलाइज किया तो मेरे पास एक, एक और फोल्डर आया है डॉट गिट नाम का, ठीक है। ये कहाँ से आ गया और ये कैसे आ गया? तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो मैसेज डिस्प्ले हुआ है इसका मतलब ये है कि आपकी एम्प्टी गिट रिपोजिटरी इनिशियलाइज हो गई है, वो भी आपके लोकल सिस्टम पे, वो किस पाथ पे वो पाथ आपको डिस्प्ले हो रहा है। अब मैंने एल एस कर लिया है तो मैं उस पर्टिकुलर पाथ कहाँ पे है हम गिट फोल्डर के अंदर, उसकी सारी फाइल्स और फोल्डर विजुअलाइज होनी थी बट वो नहीं हुई। बट मैं अब एक और कमांड रन करती हूँ, L S space dash L A R T, जो कि क्या बताता है हमें, हमारे हिडन फोल्डर्स एंड फाइल्स बताता है। तो देखो यहाँ पे वो डॉट गिट वाला फोल्डर जो हमको ये पाथ में दिख रहा था वो हमको दिखने लगा है, ठीक है। उसने हमको सारे हिडन फाइल्स और फोल्डर शो कर दिए, बिकॉज जैसे ही हमने गिट इनिट किया था तो एक डॉट गिट फोल्डर क्रिएट हुआ था, बट ये हिडन होगा, सो इसलिए हम L S space dash L A R T run करेंगे। अब गिट इनिट रन इसलिए करते हैं ताकि रिपोजिटरी सेफ रहे और ये उन चीज़ों को ओवरराइट नहीं करता है जो पहले से ही है। और गिट इनिट री रनिंग करने में आ, करने का मेन रीज़न ये है कि वह न्यू टेम्पलेट्स को ऐड करता है, ठीक है। तो अब हम एक गिट रिपोजिटरी क्रिएट करना सीख गए हैं। अब कुछ फाइल्स का क्रिएशन करते हैं इस गिट रिपोजिटरी में, ठीक है। तो अब हमारे पास अगेन दो पाथ है फाइल के क्रिएशन के लिए, या तो हम ऐड कमांड के थ्रू करके फाइल का क्रिएशन कर लें या फिर हम हमारे एडिटर पे चले जाएं। जैसे हमारा, मैंने यहाँ, मेरे पास यहाँ पे by default editor V S code है, आप चाहें तो सबलाइम, एटम और नोटपैड प्लस प्लस किसी पे भी आप, एनाकोंडा, इन पे किसी पे भी आप जो है अपनी फाइल क्रिएट कर सकते हो। तो मैं तो कमांड के थ्रू करती हूँ, टच और फाइल नेम, फाइल का नाम रख लेते हैं सपोज हम सैम्पल, ठीक है, सैम्पल डॉट जो भी एक्सटेंशन रखना चाहते हैं हम T X T file create कर लेते हैं अभी। तो ये हमने T X T file create कर दी, ठीक। अब इसके अंदर हम अगेन क्या करते हैं, एल एस रन करके देख लेते हैं। तो आ गई है उस फोल्डर के अंदर sample dot T x T आ गई है, एल एस हिडन फाइल्स नहीं दिखाता है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, git status चेक करते हैं। एक्चुअल में ये हम कमांड थोड़ी सीख रहे हैं, हमको तो क्या करना है, एक्चुअल में हमारे गिट की फंक्शनलिटी को अडॉप्ट करना है। तो गिट इनिशियलाइज के थ्रू इनिशियलाइज करवा लिया हमने हमारा गिट, और अब हम स्टेटस चेक कर रहे हैं किसके लिए, उस फोल्डर के लिए। तो देखो क्या आया है, on branch master, master branch पे हैं हम, इसकी हम बातें थोड़े लेक्चर्स के बाद करेंगे, ठीक है। नो कमिट येट, कोई भी कमिट परफॉर्म नहीं हुआ है। untracked files हैं सारी। Sample dot T x T कौन सी, जो भी फाइल आपको इतने एरिया में यहाँ पे दिखने वाली है वो सारी कैसी है, untracked है। क्या बोल रहा है, nothing added to commit but untracked files present, कुछ भी कमिट में नहीं गया है और आपकी जो untracked फाइल है वो आपके पास अवेलेबल है। अब ये untracked फाइल क्या होती है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन हमारे पास वापस आ गया है, ठीक है। और इसको ट्रैक्ड कैसे करें, फिर इसको कमिट कैसे करें, ये सारे क्वेश्चन सब हमारे दिमाग में आने लगे। तो मैं आपके आ, आपको एक डायग्राम के थ्रू ये बताती हूँ कि ये सब क्या चल रहा है। देखिए, जो फाइल हमने क्रिएट करी है वो सारी कैसी होती है, untracked फाइल। अभी हमने कुछ भी नहीं करा गिट के थ्रू, सिर्फ गिट को इनिशियलाइज करा और फाइल क्रिएशन के लिए तो हमने हमारी लोकल कमांड ही चलाई है, कौन सी, टच, उसके थ्रू हमने फाइल को क्रिएट कर लिया, तो वो कैसे कहलाती है, untracked फाइल। जब इन फाइल्स को ऐड कर देते हैं, ठीक है, गिट ऐड कर देते हैं, तो फिर ये फाइल कहाँ चली जाती है, स्टेज्ड एरिया में। तो फिर ये फाइल कहाँ चली जाती है, स्टेज्ड एरिया। अब ये क्वेश्चन आ जाता है वापस कि स्टेज्ड एरिया क्या होता है। तो स्टेज एरिया वो एरिया होता है जहाँ पे आपकी फाइल जिस सिचुएशन में है वो ऐसा मान लिया जाता है कि अब ये हमारी ये वाली स्नैपशॉट की सिचुएशन है। अब बस स्नैपशॉट लेने के जस्ट पहले जो हमारी स्टेबल स्टेट थी वही हमारा क्या कहलाता है, स्नैप स्टेज्ड एरिया। या फिर ये समझ लो कि आपका फोटो क्लिक होने वाला है और उस फोटो क्लिक होने के जस्ट पहले आपने जो पोज दिया है वो आपका क्या कहलाएगा, स्टेज्ड एरिया। ठीक, इस स्टेज एरिया में आने के बाद ही गिट ऐड कमांड से हम फाइल्स को स्टेज एरिया में पहुंचा देंगे और इस स्टेज एरिया में आने के बाद ही फाइल्स को जो है कमिट करेंगे। और जैसे ही फाइल्स कमिट हुई इसका मतलब है कि अब वो मॉडिफाई नहीं होगी। कब तक, जब तक उसको वापस एडिट फाइल नहीं करोगे आप तब तक वो मॉडिफाई नहीं होगी। मतलब ये हमारा फोटो हमारे पास कैप्चर होके आ गया है, ठीक है। और जैसे ही हमने फाइल को एडिट मोड में डाला, देखो वापस वो एडिट होके कहाँ जाने लग जाएगी, स्टेज एरिया में जाने लग जाएगी, ठीक है। तो यही प्रोसेस जो है पूरी चलती रहती है। सबसे पहले फाइल untracked फाइल कहलाती है, उनको जैसे ही गिट ऐड कमांड का आप यूज़ करते हैं तो वो स्टेज एरिया में चली जाती है। फिर आप git कमिट करेंगे तो फिर वो unmodified हो जाएंगी, मतलब आपने वहाँ तक का डेटा सेव कर दिया है। अब कोई भी यूज़र, कितने भी नंबर ऑफ यूज़र अगर उसको देखेंगे तो वो फाइल जो है वो कैसी दिखने वाली है, सबको सेम दिखने वाली है। ऐसा नहीं है कि मैंने उस फाइल में इक्वल्स टू वन लिखा, किसी और यूज़र ने उस फाइल में डी इक्वल्स टू फोर लिखा तो अलग अलग दिखेगा, नहीं, जितने यूज़र है कमिट के बाद उन सारे यूज़र को वो फाइल जो है सेम दिखने वाली है, ठीक है। मतलब आपने ये सर्वर पे भेज दी है ये फाइल, यहाँ तक आपके खुद के सिस्टम में है ये, ठीक। और फिर मतलब ये आपके एक्सप्लेनेशन के लिए, एक्चुअल में ऐसा नहीं हो रहा है, एक्चुअल की कंडीशन में ये यहाँ तक कमिट तक मतलब है सेव, ठीक है। और फिर अगर आप उस सेव्ड फाइल को, unmodified है वो सेव सेव्ड हो गई है वो फाइल, अब उस फाइल को आप मॉडिफाई करना चाहते हैं तो वापस वो कहाँ जाएगी, स्टेज एरिया में जाएगी मॉडिफाई होकर, और फिर वापस उसको कमिट की रिक्वायरमेंट होगी। और रिमूव करना चाहते हैं तो वो फाइल वापस रिमूव होकर कहाँ चली जाएगी, untracked फाइल में चली जाएगी, ठीक है। तो ये पूरा सिनारियो है।
हमारे पास किसी भी फ़ाइल के लिए। तो हमने एक, हमने आज क्या पढ़ा कि एक फ़ाइल क्रिएट करी, पहले तो इनिशियलाइज करा गिट को, फिर फ़ाइल देखा कि वहाँ पे कौन सा फोल्डर क्रिएट हुआ है तो by default dot git folder create हो जाएगा। फिर उस फोल्डर में कौन कौन एक फ़ाइल क्रिएट करी और उस फ़ाइल को सिर्फ़ ये देखा है कि वो फ़ाइल का स्टेटस क्या है तो पता चल गया हमको कि इस फ़ाइल का स्टेटस untracked है, ठीक है। इसके आगे का जो भी प्रोसेस है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। ओके थैंक यू अगर आपको मेरा लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक बटन पे क्लिक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके और अपडेट्स लेते रहिए। Thank you.